यह question हमें बता रहा है पहले हमने जो potential meter में है एक standard cadmium cell use किया उसका EMF 1.018 volt था और तब हमारी balancing length जो है 509 cm आई फिर हमने इस standard cell को replace कर दिया एक दूसरी cell से और फिर तब हमारा जो balancing length है वो 750 cm आ गया हमें बताना है यह जो दूसरी cell हमने replace को किया उसका EMF कितना है आपने जब standard cadmium use किया standard cadmium cell और उसका EMF आपका कितना था 1.018 volt यानि कि 1.018 volt तब आपका जो balancing length है वो 509 cm था फिर हमने एक दूसरा cell standard cadmium cell को हटा कि हमने दूसरा cell लगा दिया और उसका EMF समझे आप कुछ E था तो तब हमारा जो balancing length है वो 750 cm आ गया हमें बताना यह दूसरी cell का EMF कितना था हमें पता है कि EMF is directly proportional to the balancing length in a proportional in a potentiometer यानि कि हम लिख सकते E1 by E2 is equal to L1 by L2 ठीक है E1 अगर हम standard cadmium का EMF ले यानि कि 1.018 और जो हमारी दूसरी cell है उसका EMF हम E2 ले तो यह directly proportional होगा L1 यानि कि हमारा standard cadmium जब था तब का balancing length divided by 750 राइट इसको हम लेंगे E1, L1 और इसको हम लेंगे E2, L2 यहां से आपका E2 का value जो जब आप इसको solve करेंगे तो आपका E2 का value approximately 1.5 volt आ जाएगा यह आपके दूसरे cell का EMF आ गया कर्या दो मेंगे कर्या कर्या दोřङ्टाइब defendant दूसरी कर्या अ जापका EMF कर्या है 4.1 अंपका E2, L2 आवर नपनाई 5.10 वार